Hi everybody, MS Excel के तीसरे लेक्चर में आपका स्वागत है और आज हम इस लेक्चर में बात करेंगे tools and facilities in Excel. Tools and facilities in Excel यानी एक्सेल में क्या-क्या टूल्स है और उसमें किस तरह का फैसिलिटी है। तो चलिए शुरू करते हैं इस लेक्चर को और देखते हैं। Excel is a great option to store lots of data, यानी एक्सेल क्या प्रोवाइड करता है कि आप एक बड़े डेटाबेस को स्टोर कर सकते हैं, यानी डेटा को स्टोर करके एक डेटाबेस बना सकते हैं। लॉट्स ऑफ द डेटा, यहाँ पर देख लीजिए लॉट्स ऑफ डेटा, ये कौन ऑप्शन प्रोवाइड कर रहा है, तो आपको एक्सेल यह ऑप्शन दे रहा है। Generally Excel worksheets can have, यानी आप पिछले क्लास में देखे थे कि ये जो आप लोग का एक्सेल में क्या होता है, टेबुलर फॉर्म में डेटा होता है जिसमें नंबर ऑफ रो और नंबर ऑफ कॉलम्स होते हैं। किसी भी रिकॉर्ड को स्टोर करने के लिए या और डेटा को ऑर्गेनाइज करने के लिए वहाँ पर टेबुलर फॉर्म क्रिएट करना रहता है। तो इसमें आप लोग देखिए कि टोटल नंबर ऑफ रो, अगर कितने, यानी एक टेबल में कितने पर्सन का आप रिकॉर्ड रख सकते हैं, इकाई दहाई सैकड़ा हजार दस हजार लाख दस लाख, यानी दस लाख अड़तालीस हजार पाँच सौ छिहत्तर इतना नंबर ऑफ रो होता है किसी टेबल में। और इकाई दहाई सैकड़ा हजार दस हजार यानी सोलह हजार तीन सौ चौरासी कॉलम हो सकते हैं। चूँकि छोटे ऑर्गेनाइजेशन के लिए यह बहुत ही बड़ा फैसिलिटी है और इसमें यानी कहने का मतलब है जहाँ पर दस लाख अड़तालीस हजार पाँच सौ छिहत्तर व्यक्ति काम करते हैं उस ऑर्गेनाइजेशन के लिए एक्सेल सफिशिएंट है। तो यहाँ पर अगर आप एग्जामिनेशन देने वाले हैं तो ध्यान दीजिएगा, ये दोनों पॉइंट आपके लिए इम्पोर्टेंट है कि एक्सेल में टोटल नंबर ऑफ रो कितना होता है, तो दस लाख अड़तालीस हज़ार पाँच सौ छिहत्तर, और उसमें टोटल नंबर ऑफ कॉलम्स कितना होता है जनरली, तो सोलह हज़ार तीन सौ चौरासी कॉलम्स होता है। किस फॉर्म में होता है, तो टेबुलर फॉर्म में होता है। Once the data is organised in Excel file, जैसे ही एक बार आप एक्सेल फाइल में डेटा को सेव कर लेते हैं, वी कैन यूज, हम उसको यूज कर सकते हैं इट फॉर वेरियस पर्पस, यानी बहुत से काम के लिए उस डेटा को यूज कर सकते हैं। यूजिंग मल्टीपल टूल्स, यानी यहाँ पर कितने टूल्स को, तो मल्टीपल टूल्स एंड फॉर्मूले, We can implement numerous operations on the data, यानी बहुत से टूल्स और फार्मूला को यूज करके हम लोग अपने अनुसार उस डेटा को यूज कर सकते हैं। तो जैसे अगर आप बायोलॉजी के स्टूडेंट हैं या नॉर्मल कोई भी स्टूडेंट है, अगर आपको ह्यूमन के बारे में पढ़ना है तो सबसे पहले आपको ये जानना होगा कि ह्यूमन का किस अंग का क्या नाम है। उसके बाद आप एक एक अंग का नाम जानिएगा, उसके बाद क्या कीजिएगा, उसके बारे में डिटेल्स स्टडी कीजिएगा। तो उसी तरह से यहाँ पर हमारा जब एक्सेल आप सीख रहे हैं तो सबसे पहले की टर्म्स क्या है। की टर्म्स का मतलब होता है कि जिससे आप, जिसको आप पढ़ने जा रहे हैं उसमें कौन सा, कौन कौन सा टर्म ज़्यादा यूज होगा और उसका क्या मतलब होता है, वो कहाँ पर होता है, कैसा दिखता है। तो यहाँ पर सबसे पहले हम लोग चलते हैं एक्सेस टूल बार। यहाँ पर हम लोग देख रहे हैं क्या, पहला पॉइंट्स में आप लोग का है एक्सेस टूल बार। उसके बाद दूसरा पॉइंट्स आप लोग का क्या है, टैब है। तीसरा पॉइंट Ribbon इंटरफेस है, क्या है, ribbon interface. Second tab, third ribbon interface, name box, formula bar, working area, worksheet tabs, status bar, scroll bar and title bar. तो ये कुछ दस टर्म हम आपको सर्च करके निकाले हैं जिसके बारे में आपको जानना है कि ये तो सबसे पहले बहुत सा टर्म अगर आप एक्सेल नहीं पढ़ें तो आपके लिए न्यू होगा, तो ये सबसे पहले आप नाम सुने। अब इसके बाद हम लोग एक एक टर्म को एक्सेल में जाकर देखेंगे कि वो कहाँ पर होता है, कैसा दिखता है और उसके काम को आगे के लेक्चर में हम डिस्कस करेंगे। तो ये देखिए, जब आप एक्सेल फर्स्ट टाइम ओपन कीजिएगा तो आपको इसी तरह का इंटरफेस दिखेगा। तो सबसे पहले हमारा जो सबसे पहला पॉइंट था वो आपका क्या था, क्विक एक्सेस बार। तो यहाँ पर देखिए आप लोग सबसे ऊपर में जाकर देखिए, आ, ये पॉइंट, ये पॉइंट्स आपका क्या है, क्विक एक्सेस बार। यहाँ पर देख लीजिए। तो यहाँ पर जैसे ही आप क्लिक कीजिएगा तो आपका एक ड्रॉप डाउन मेन्यू आएगा। इसी टैब को हम लोग बोलते हैं क्विक एक्सेस टूल बार, यानी इस टूल को हम लोग क्या बोलते हैं, क्विक एक्सेस टूल बार।
और यहाँ पर से बहुत से बटन हैं जिसका आप लोग यूज कर सकते हैं, जैसे नया फाइल बनाना है, सेव करना है, प्रिंट करना है या पब्लिश करना है। तो चलिए उसको तो हम बाद में बात करेंगे। अभी हम लोग यहाँ पे बात करते हैं कि जो जो वर्ड हम लोग जो जो नाम यूज किए हैं उसका क्या उपयोग है। अब सेकंड पॉइंट यहाँ पर देखिए टैब, ये क्या है? Tab, home tab, insert tab, page layout, formula, data, review, view and pen. Pen तो अभी हम यूज कर रहे हैं इसलिए यहाँ पर आया हुआ है। तो यानी one two three four five six और सेवन, ये जो आप लोग का है इसको क्या बोलते हैं? टैब बोलते हैं। आप देखिएगा जब टैब पर हम क्लिक करेंगे तो नीचे का इंटरफेस चेंज होगा, ये पेज चेंज हो रहा है। Page layout पे किए तो देखिए ये दूसरा आ गया, आ गया ना। अब फार्मूला पे जाएंगे तो कुछ और दिखेगा, डेटा पे जाएंगे तो कुछ और दिखेगा। तो यहाँ पर जितना पर हम ये क्लिक कर रहे हैं ये सब हमारा क्या है? टैब है। उसके बाद आगे का पॉइंट्स था आपका नेम बॉक्स। अब चलिए यहाँ पर अगर हम लोग यहाँ पर क्लिक करते हैं, देखिए इसको क्लिक कर रहे हैं तो ये हमारा क्या है, ये जो बॉक्स यहाँ पर जो हम लोग यहाँ पर क्लिक किए तो यहाँ पर उसका क्या करेगा, नेम डिस्प्ले करेगा। देखिए यहाँ पर ए वन आ गया, यानी ए वन, ए टू, इस तरह से यहाँ पर हमारा क्या होता है कि काम करता है। चलिए यहाँ पर से हम देख ले रहे हैं, ये देखिए क्या आया, बी फोर, ये जो ब्लैक कलर में है तो यहाँ पर दिखा रहा है बी फोर। अगर यहाँ पे क्लिक करेंगे तो डी फाइव, तो इसी को हम लोग क्या बोलते हैं, ये सेल बोलते हैं और इसका ये नाम है डी फाइव। कहीं पे आप क्लिक कीजिएगा तो उसका नाम देखिए एच थर्टीन आया, एच आप लोग का कॉलम है और थर्टींथ रो है। तो इस तरह से इसको हम लोग बोलते हैं नेम बॉक्स। अब यहाँ पर देखिए फार्मूला बार है, एफ एक्स जो आपको दिख रहा है यहीं पर आप लोग का फार्मूला लिखा जा, लिखा जाता है, यानी डिफरेंट फार्मूला जो आप लोग एक्सेल में यूज करेंगे, जो कहा बार बार हम बोल रहे हैं कि आप फार्मूला यूज करके सम कर सकते हैं, एवरेज कर सकते हैं, तो यहीं पर वो फार्मूला लिखा जाता है। उसके बाद आप लोग का है वर्किंग एरिया। तो ये जो आप लोग का रो एंड कॉलम्स के फॉर्म में दिख रहा है ये आपका टोटल क्या है, वर्किंग एरिया है। चलिए उसके बाद हम आपको दिखा रहे हैं फिर से, ये जो पूरा आप देख रहे हैं ये पूरा पार्ट्स, ये क्या है, वर्किंग एरिया। जो भी आप रिपोर्ट बनाएंगे, बिल बनाएंगे, ये जो वाइट कलर का देखिए ए बी से नीचे और वन टू से, यानी इससे नीचे और इधर का पार्ट्स, कहीं से भी आप लोग काम कीजिएगा वही इसका क्या कहलाता है, वर्किंग एरिया। यही इंटरफेस है। अभी देखिए स्टेटस बार, स्टेटस बार आप लोग का जो आप लोग का लोकेशंस बताता है कि वो कहाँ पर आपका कर्सर है। और उसके बाद हम लोग चलेंगे स्क्रॉल बार। तो यहाँ पर देखिए दो तरह का स्क्रॉल है, यहाँ पर इसको बोलते हैं हॉरिजेंटल स्क्रॉल और ये है वर्टिकल स्क्रॉल। अभी हम बताएं कि ऊपर से नीचे ये डेटा क्या होगा, बढ़ते चला जाएगा। यहाँ पर देखिए, तो अगर आपको पेज में नीचे आना है तो इस स्क्रॉल बार को अप एंड डाउन करना होगा और लेफ्ट और राइट जाने के लिए हॉरिजेंटल बार को यूज करना होगा। तो ध्यान दीजिएगा, यहाँ पर से जो आप लोग का यहाँ यूज हो रहा है उसको हम लोग क्या बोलेंगे, ये पार्ट्स को, ये पार्ट्स हमारा क्या कहलाएगा, हॉरिजेंटल स्क्रॉल बार, और ये वाला जो कहलाएगा वो वर्टिकल स्क्रॉल बार। इससे क्या होता है, ऊपर नीचे, और हॉरिजेंटल से क्या होगा, लेफ्ट और राइट हो गया। अब देखिए इसमें एक ऑप्शन और आप लोग का क्या है, ये Title Bar. अगर यहाँ पर देखिए कोई भी फाइल नेम को अगर हम लोग सेव नहीं किए हैं तो इसको हाँ, यहाँ पर देखिए बुक वन और Microsoft Excel दिखा हुआ है। तो अगर आप लोग यहाँ पर रिपोर्ट बनाएंगे और इस फाइल को सेव करेंगे तो यहाँ पर ये क्या दिखेगा, रिपोर्ट दिखेगा। अब उसके बाद एक पॉइंट यहाँ पर बच गया था हमारा स्टेटस बार। तो स्टेटस बार में अगर हम लोग यहाँ पर देखना चाहते हैं तो देख सकते हैं कि स्टेटस यानी सॉरी स्टेटस नहीं है, ये आपका क्या है, वर्कशीट टैब। यहाँ पर देखिए सीट वन, सीट टू, सीट थ्री। तो इसी तरह से आप लोग क्या सीट फोर, सीट फाइव यानी नंबर ऑफ पेजेज इसमें हम ऐड कर सकते हैं। इसी को हम लोग क्या बोलते हैं, वर्कशीट टैब। यहाँ पर जो आप लोग का है वो क्या कहलाएगा, वर्कशीट टैब कहलाएगा, ये वाला। यहाँ पर तो आपका कितना वर्कशीट टैब हो गया, एक, दो, तीन, यानी ये सब हमारा क्या है, वर्कशीट टैब। और ये आपका बढ़ सकता है, घट सकता है। एक वर्कबुक में बहुत सा वर्कशीट हो सकता है। जैसे एक कॉपी में क्या है, सौ पेज भी हो सकता है, दो सौ पेज भी हो सकता है। उसी तरह से यहाँ पर क्या है कि एक वर्कबुक में मल्टीपल सीट्स होता है, उसी को हम लोग क्या बोलते हैं, वर्कशीट। और यहाँ से टैब यानी जैसे दूसरा पेज में जाना है तो इस पर क्लिक कर दीजिए, तीसरा पेज अभी जैसे यहाँ पर हम लिखे तीन, यहाँ पर क्या है चार, और यहाँ पे जो लिखा हुआ है यहाँ पर कुछ नहीं लिखा हुआ। देखिए पहला था तो पहला पेज में ये लिखा हुआ है, दूसरा पेज में कुछ नहीं है, तीसरा पेज में देखिए थ्री लिखा हुआ है, चौथा पेज में, यानी आप जितना बड़ा आपका वर्क होगा, जैसे आप एग्जामिनेशन का रिजल्ट बना रहे हैं तो अगर स्कूल में है तो हाँ eleventh sorry first class, second class, third class, fourth class होगा तो सबका रिजल्ट बनाना होगा। तो सब अलग अलग सीट में आप बना सकते हैं और एक वर्कबुक में रख सकते हैं। तो इस तरह से आप लोग यहाँ पर क्या सीखे, जो भी आप लोग को सीखना था।
यानी MS Excel में हम लोग का यहाँ पर देखिए कुछ कुछ टर्म्स जो आप लोग का यूज हुआ है। तो सबसे पहले हम लोग क्या देखें, Quick Access Toolbar देखें जो यहाँ पे आपको दिखा रहा है, ठीक है। सेकंड देखें टैब जो Insert पेज फार्मूला पे था, Ribbon इंटरफेस। तो ये जो आप लोग का Ribbon इंटरफेस है, ये जो टैब जिस Ribbon पे ये सारा टैब है, कितना 1 2 3 4 5 6 जो टैब है वो किस पे है, Ribbon इंटरफेस पे है। आप जब इस पे टैब पे क्लिक करेंगे तो उस Ribbon में क्या-क्या कमांड है वो डिस्प्ले करता है। नेम बॉक्स का चले, यहाँ पर आप लोग का नेम बॉक्स दिखा रहा था। फार्मूला बार भी देख लिए, वर्किंग एरिया देख लिए, वर्कशीट टैब देख लिए, स्टेटस बार भी देखे, स्क्रॉल बार में हॉरिजेंटल और वर्टिकल देखे, Title Bar में क्या देखे कि उस फाइल का नाम क्या है वो डिस्प्ले करता है। तो ये जब फर्स्ट पेज जब आप ओपन कीजिएगा तो कम से कम इतना बेसिक नॉलेज आपको होना चाहिए। अगर इतना नॉलेज है तो आप आसानी से इसमें आगे काम कर सकते हैं और आपको काम करने में कोई दिक्कत भी नहीं होगा। तो चलते हैं फिर नेक्स्ट, यानी आज हमारा कितना था, थर्ड लेक्चर में आप लोग अभी थे। इसके बाद आप लोग चौथा लेक्चर में क्या देखेंगे, इंपॉर्टेंट एमसीक्यू क्वेश्चन, यानी एग्जामिनेशन में किस तरह का बेसिक यानी फंडामेंटल क्वेश्चन पूछा जाता है, हम नेक्स्ट लेक्चर में डिस्कस करेंगे। तो अगर यह वीडियो आपको अच्छा लगा है तो आप लाइक करें और कमेंट करना नहीं भूलें, क्योंकि आपके कमेंट से हमें ये पता चलता है कि और वीडियो में क्या इम्प्रूवमेंट करना है, किस तरह से आपको समझाना है। अगर आप चैनल पे नए हैं, नए हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि कंटिन्यूअस लेक्चर आपको मिलता रहेगा। और बेल आइकन पे इसलिए प्रेस करना ज़रूरी है क्योंकि यह आपको नोटिफिकेशन प्रोवाइड करता है कि अगर कोई भी नया वीडियो आता है तो आप पे एक मैसेज आएगा, आपको पता चलेगा कि नया वीडियो आ चुका है। तो अगर आप पिछला दो वीडियो नहीं देखे हैं तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उसका लिंक दिया हुआ है, आप जाकर देख लेंगे। और फिर मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर यानी चौथा लेक्चर में, किसके साथ, इम्पोर्टेंट क्वेश्चन के साथ। Thank you.